हेलो दोस्तों, मैं जीत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Jeet For You पर। तो हमने देखिए अगली वीडियो में Set-1 कंप्लीट कर लिया है, इसमें हम देखेंगे Set-2 हिंदी कक्षा 10। तो निर्देश आपके वही रहेंगे, प्रश्न होंगे आपके इसमें 30। तो चलिए मैं बिना देरी करे शुरू करता हूं, लेकिन शुरू करने से पहले आपको क्या करना होगा, वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना है ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ओके, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले इसको रीड करना है। इसको रीड, निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़ें और प्रश्नों के उत्तर दें ताकि आप इस गद्यांश को पढ़कर आगे के प्रश्नों के उत्तर दे सकें। मैं तो आपको आंसर बताने ही वाला हूँ, फिर भी आपको पढ़ना होगा क्योंकि जो आपको ये नहीं पढ़ेंगे तो आप वहाँ पर एनएस की जो कल यानी कि 12 तारीख को परीक्षा होने वाली है वहाँ पर उत्तर नहीं दे पाएंगे। तो यहाँ से देखते हैं अपने प्रश्न। सेठ पुरुषोत्तम दास पूना की कौन सी पाठशाला का मुआयना करने गए थे? सरस्वती पाठशाला।
8400400400। जी हाँ, याद कर लीजिए व्हाट्सएप नंबर, क्योंकि अब चाहे आपका मैथ का सवाल हो या फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, आपके हर डाउट हर क्वेश्चन का मिलेगा तुरंत Video Solution, वो भी सीधा आपके व्हाट्सएप पर। बस अपने फ़ोन में डाउटनट का 8400 400 व्हाट्सएप नंबर सेव कर लीजिए और चैट ओपन कीजिए, और जो भी आपका डाउट है उस सवाल की आपको photo खींचना है, उसे crop करना है और 5 second में आपको मिलेगा video solution. Class 6 to 12th, IIT-JEE, NEET और CBSE बोर्ड और सभी State Boards के बच्चों के लिए। तो देर किस बात की, अभी जाइए और 8400 400 पर अपना सवाल डा-, व्हाट्सएप कीजिए और अपने सभी डाउट को आउट कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में।
पाठशाला। सेठ जी का दमन किसने पकड़ लिया था? किसने? रोहिणी नामक बालिका ने। जहाँ तुम जाओगे मैं भी वहीं चलूंगी, यह शब्द किसने और किसे कहा? तो प्रश्न 3 का उत्तर है रोहिणी ने सेठ जी से कहा। अगला क्वेश्चन है अपना, यतीम किसे कहते हैं? तो प्रश्न यतीम जिसके माता पिता ना हो। रोहिणी ने अपनी सहेली की तरफ गर्व से क्यों देखा? तो प्रश्न 5 का उत्तर है अपना खा, क्योंकि सेठ जी के रूप में उसे पिता की प्राप्ति हो गई थी। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन होता है अपना, शब्द इत-, इत्मीनान का प्रयोग करके बनाए गए वाक्यों में कौन सा वाक्य सही नहीं है? प्रश्न 6 का उत्तर है गा। तो देखिए अगले क्वेश्चन के आंसर देने के लिए आपको वैसे ही इसको रीड करना है। तो सबसे पहले वीडियो को रोकना है या स्क्रीनशॉट ले लेना है या पीडीएफ फाइल को डाउनलोड कर लेना है Telegram Channel से, ठीक है। तो अपन क्वेश्चन देखेंगे। अपना क्वेश्चन है, समय का पहिया सदैव चलता रहता है से क्या आशय है? प्रश्न 7 का होगा खा, समय कभी नहीं रुकता। उन्नति की कुंजी क्या है? प्रश्न 8 का उत्तर होगा खा, समय का दु-, सदुपयोग करना। प्रश्न 9, का वर्षा जल कृषि सुखानी से क्या आशय है? प्रश्न 9 का उत्तर है गा, यहाँ पर अपन आगे चलेंगे। अगला क्वेश्चन होगा अपना, गद्यांश का सबसे उचित शीर्षक क्या? प्रश्न दस। प्रश्न दस का उत्तर होगा ग, समय का महत्व। समय का सदुपयोग कैसे किया जा सकता है? प्रश्न ग्यारह का उत्तर होगा ख, प्रत्येक कार्य को समय पर पूर्ण करके। गया वक्त कभी हाथ नहीं आता, मुहावरे का अर्थ क्या अर्थ है? तो प्रश्न बारह का उत्तर होगा खा, जो वक्त गुजर गया वो वापस नहीं आता, सीधी सी बात है। यहाँ पर देखिए आप पद्यांश दिया गया है, तो पद्यांश को आपको पढ़ना है, ठीक है ना। तो पद्यांश थोड़ा कठिन होता है उसके आंसर देने में, इसलिए आपको गद्यांश पर ज़्यादा ध्यान देना है। पद्यांश भी आपका आएगा। तो अगला देखिए प्रश्न है अपना, जब आ, सब जगह और सब काल में कौन लोग फलते फूलते हैं? प्रश्न तेरह का उत्तर होगा गा, यत का अर्थ है। प्रश्न चौदह का उत्तर होगा का, कोशिश। सोचते कहते हैं जो कुछ कर दिखाते हैं वही का अर्थ है। प्रश्न पंद्रह का उत्तर है गा। तो मैं यहाँ पर आपको उत्तर दिखा रहा हूँ और प्रश्न पढ़ के बता रहा हूँ, जिससे कि अपनी वीडियो लंबी ना हो। आजकल करना से क्या तात्पर्य है? तो प्रश्न सोलह का उत्तर होगा खा, कौन व्यक्ति हमेशा कामयाब रहता है? प्रश्न सत्रह का उत्तर है का, जो विपरीत परिस्थितियों में कभी नहीं घबराता। सीधी सी बात है, जो कभी नहीं घबराएगा वो कामयाब रहेगा। प्रश्न अठारह, अगर अपने शिक्षक की बातें ध्यानपूर्वक सुनते हैं तथा अपने ग्रह को समय पर कार्य करते हैं तो आपके बारे में कभी क्या विचार करते हैं? प्रश्न अठारह, अठारह का उत्तर है गा। देखिए यहाँ पर फिर से आपको एक पोस्टर दिया गया है, ठीक है ना। तो इस पोस्टर को आपने पढ़ लिया है। इसके बाद अपन देखेंगे अपने उत्तर। चिरंजीवी योजना किससे संबंधित है? तो प्रश्न उन्नीस का उत्तर होगा स्वास्थ्य से, यानी कि खा। चिरंजीवी बीमा योजना किस राज्य में संचालित है? बीस, बीस का होगा गा, Rajasthan में। राज्य के प्रत्येक परिवार के इलाज के लिए कितनी राशि निर्धारित की गई है? तो प्रश्न इक्कीस का होगा घा, पाँच लाख रुपए। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, राजेश के परिवार में बारह सदस्य हैं तथा सभी की आमदनी बहुत अच्छी है, क्या राजेश का परिवार इस योजना के लिए पात्र है? प्रश्न बाईस, हाँ बिल्कुल। किन परिवार का प्रीमियम सरकार वहन नहीं करेगी? प्रश्न तेईस का उत्तर है का, सैन्य कर, कर्मियों के परिवार। प्रश्न तेईस, तेईस का उत्तर होगा घा, ठीक है ना। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है अपना, रमेश को तीन दिनों से खांसी की शिकायत है, क्या उसे अस्पताल में कैशलेस इलाज की सुविधा मिलेगी? प्रश्न चौबीस, प्रश्न चौबीस का उत्तर है खा, नहीं, बिल्कुल नहीं।
इसके बाद देखिए आपको कुछ वो दी गई है, नीचे दी गई वाद्य यंत्रों की तालिका है, तो इसके तालिका दी गई है वाद्य यंत्रों की, आपको ठीक से रीड करना है, उसके बाद बताना है। यहाँ पर अपन देखेंगे अपने क्वेश्चन, लोक बाग बाघियों के समानता कितने भाग में वर्गीकृत किए गए हैं? तो प्रश्न 25 का उत्तर अपना गा 4। 26 किस थाली किस प्रकार का वाद्य यंत्र है? प्रश्न 26 का उत्तर है खा धनवाद, जो वाद्य यंत्र फूंक से बजते हैं वे हैं। प्रश्न 27 का उत्तर है गा बांसुरी मोर चंग। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन होगा अपना, अवनद्ध वाग एवं तत्वाद का सही युग्म छांटिए। प्रश्न 28 का उत्तर होगा घा एंड प्रश्न 29 यानी कि 29 का उत्तर होगा खा एंड प्रश्न 30, प्रश्न 30 का उत्तर होगा गा। तो यहाँ पर देखिए अपन ने प्रश्न 30 यानी कि प्रश्न सेट 2 के भी आंसर कंप्लीट कर लिए हैं। तो अपन देखेंगे अगला सेट। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।